नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज का जो मैं नक्शा आपके लिए लेके आया हूँ वो है हमारा 30 फीट बाई 30 फीट बाई 50 फीट का। और ये जो नक्शा बना हुआ है ये पूरा का पूरा किराए के लिए बना हुआ है। मैंने जितने भी इसमें कमरे निकाले हुए हैं वो किराए के लिए ही निकाले हुए हैं। और ये जो प्लॉट है दोस्तों वो कॉर्नर प्लॉट है। कॉर्नर प्लॉट ऐसे प्लॉट को बोलते हैं जिसमें एक रोड उसके लेफ्ट या राइट साइड हो और एक रोड फ्रंट में हो, और तब वो प्लॉट बनाओ, मतलब दो साइड रोड हो, पर कंडीशन क्या हो कि एक रोड फ्रंट में हो, एक रोड लेफ्ट साइड में हो या फिर राइट साइड में हो, पर बैक में ना हो। तो ऐसे प्लॉट को हम कॉर्नर प्लॉट बोलते हैं। तो ये हमारा जो है प्लॉट आपको दिखाई दे रहा है, ये हमारा कॉर्नर प्लॉट है। तो इसमें आपको फ़ायदा ये मिलेगा कि इसमें आपको वेंटिलेशन जो है वो उसके लिए स्पेस नहीं छोड़ना होगा और रोड से ही वेंटिलेशन हो जाएगा अगर किराए के लिए आप जो है कमरे बना रहे हो। तो चलिए मैं आपको इसको अभी एक साथ पूरा नक्शा आपको स्क्रीन पर आप देख लें, फिर मैं आपको इसको जूम करके दिखाऊंगा, बड़ा करके दिखाऊंगा, ताकि आप, आपको पता लग सके मैंने बेडरूम का साइज़ क्या लिया हुआ है, किचन का साइज़ और टॉयलेट का साइज़ जो है वो क्या लिया हुआ है, ठीक है। और उससे पहले मैं आपको बता दूं इसमें आपको क्या देखने को मिलेगा। दोस्तों इसमें जो है आपको छः सेट मिल जाएंगे देखने के लिए। मैं आपको गिनवा भी देता हूँ, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। टोटल इसमें छः सेट हैं और एक सेट में आपको एक बेडरूम देखने को मिल जाएगा। एक, एक सेट में आपको एक बेडरूम देखने को मिल जाएगा, ठीक है। उसी में ही अटैच आपको एक किचन मिल जाएगी देखने के लिए, ठीक है, और एक मिल जाएगा टॉयलेट, ठीक है, अटैच। ऐसे इसमें टोटल छः सेट हैं दोस्तों। और एंट्री जो है इसमें, क्योंकि दो साइड रोड है, इसमें एंट्री भी दो जगह से हमको देनी पड़ी। एक तो पीछे से आप देख सकते हो लेफ्ट साइड में जो रोड है यहाँ पे, वहाँ से हमने एंट्री दी हुई है, ठीक है। मेन गेट वहीं पर रहेगा और एक फ्रंट से दी हुई है, आप देख सकते हो यहाँ पर गैलरी दी हुई है हमने, एक छोटा गेट लग जाएगा तीन फीट छः इंच का, तो दो एंट्री रहेगी। और बाइक पार्किंग का स्पेस हमने दिया हुआ है इसके अंदर, छः बाइक पार्क पार्क हो जाएगी आपकी इसमें, आप देख भी सकते हैं। आप स्टेयर के नीचे, लैंडिंग के नीचे आप चाहो तो एक टॉयलेट आप बना सकते हैं, ठीक है। मैं अब इसको दोस्तों मैं जूम कर लेता हूँ नक्शे को ताकि आप डायमेंशन देख सकें मैंने क्या क्या ली हुई है। तो दोस्तों जितने भी कमरे हैं और जितने सबका साइज़ सेम है, ठीक है। मैं आपको एक सेट का बता देता हूँ, जैसे कि इस सेट का बता देता हूँ, बाकी सभी सेट का बिल्कुल कमरे का साइज़ भी सेम है और टॉयलेट का साइज़ भी, किचन का साइज़ भी सेम ही है, ठीक है। जैसे कि हमारी दो एंट्री हम चाहे पीछे से करें चाहे आगे से करें, अभी हम यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। मेन एंट्री पीछे से ही है, पर आप यहाँ से भी जा सकते हैं अंदर, ठीक है। तो जैसे हम अंदर जाएंगे लेफ्ट राइट आपको दो बेड, दो सेट देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि यहाँ से हम, यहाँ से डोर लग जाएगा, यहाँ से हम एंट्री करेंगे तो हमको इसमें मिल जाएगा एक बेडरूम। ये हमारा बेडरूम रहेगा। इसका साइज होगा 12 फीट 6 इंच बाई 9 फीट का। रेंट के लिए काफ़ी अच्छा साइज़ है। और इसमें आपको एक मिल जाएगी अटैच टॉयलेट, ठीक है, टॉयलेट। और टॉयलेट का साइज है 6 फीट बाई 4 फीट का। और इसमें आपको एक ओपन किचन मिल जाएगी जिसका साइज रहेगा 6 फीट 1 इंच बाई 4 फीट का। तो ऐसे ही इसमें 6 सेट है, मैं सिर्फ आपको एक ही का बता रहा हूँ। आप देख सकते हैं एक ये हो गया, ठीक है, बिल्कुल सेम जैसा सेट ये है वैसा ही सेट एक ये है, ठीक है। अब आगे चलता हूँ थोड़ा सा, ठीक है। और फिर दो सेट ये हो गए, ठीक है, एक ये हो गया और एक ये हो गया दोस्तों, दो हो गए, ठीक है। थोड़ा और आगे चलता हूँ और दो लास्ट में आपको दिखाई दे रहे होंगे, दो ये हो गए, ठीक है। तो टोटल इसके अंदर ऐसी छः सेट हैं, ठीक है दोस्तों। गैलरी से आपको पूरा वेंटिलेशन मिलेगा और वेंटिलेशन की तो इसमें कोई प्रॉब्लम मेरे को दिखाई नहीं दे रही है, ठीक है, क्योंकि इसमें इस साइड रोड है तो इस साइड हमने प्रॉपर वेंटिलेशन लगाया है, जैसे कि इस टॉयलेट का वेंटिलेशन भी रोड की तरफ लगा रखा है और इस बेडरूम का भी, ठीक है। तो अब मैं इसको नक्शे को थोड़ा छोटा कर लेता हूँ, ठीक है, फिर आपको मैं थोड़ा और समझा देता हूँ। दोस्तों वेंटिलेशन की अगर बात करूँ तो वेंटिलेशन इस साइड तो आपको पूरा रोड है तो रोड से मिल जाएगा, ठीक है। इन कमरों को तो जितने भी ये इधर की साइड लेफ्ट साइड में है तो रोड से मिल जाएगा। और ये वाला इस वाले कमरे का वेंटिलेशन ये फ्रंट में रोड है मिल जाएगा, और इस वाले का वेंटिलेशन हमारा पीछे पोर्च है यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। इस वाले का पीछे पोर्च से मिल जाएगा, ठीक है। बीच का जो बचता है हमारा इसका दोस्तों गैलरी से मिल जाएगा, क्योंकि गैलरी पूरी ओपन रहेगी तो यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। दोस्तों ये नक्शा आपको कैसा लगा? और मैं एक और बात आपको बता दूं दोस्तों, ये नक्शा जो हमारे क्लाइंट थे उन्होंने हमको खुद बना के दिया, मैंने बस इसको थोड़ा बहुत एडजस्ट किया हुआ है, ठीक है। ये प्लानिंग उन्हीं की है, हमारे जो क्लाइंट है जिनका जिन्होंने मेरे को बनाने के लिए दिया हुआ था नक्शा, तो ये प्लानिंग उन्हीं की थी, बस मैंने इसमें एडजस्ट किया हुआ है, ठीक है। साइज वगैरह को अच्छे से किया, अच्छा सा साइज, प्रॉपर साइज मैंने इसमें दिया हुआ है, ठीक है।
तो मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये नक्शा कैसा लगा। और अगर आपको अपने घर का नक्शा बनवाना है या फिर अगर आप भी रेंट के लिए मकान का नक्शा बनवाना चाहते हैं तो आप मेरे नंबर पे दोस्तों मुझे कॉल कर सकते हैं, ठीक है। Whatsapp भी कर सकते हैं, Whatsapp मैसेज या फिर कॉल। और अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप मुझे तब भी इसी नंबर पे मेरे को मैसेज कर सकते हैं दोस्तों, आपको मैं इसकी पीडीएफ दे दूंगा, सेंड कर दूंगा आपको।